हाय व्यूअर्स, zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे aloo tikki chaat. तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आलू टिक्की चाट बनाने के लिए हमने यहाँ पर पाँच सौ ग्राम बॉईल किए हुए आलू लिए हैं। इनको हमने रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लिया है और इन आलूओं को हमने मैशर की मदद से अच्छे से मैश कर लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर। देखिए यहाँ पर कॉर्नफ्लोर जो है वो बाइंडिंग एजेंट का काम करता है। इसी के साथ हम इसमें एक टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और चार छोटी हरी मिर्च जिनको हमने बारीक काट लिया है। इन सारे इंग्रेडिएंट को मैश किए हुए आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें से टिक्की बनाने के लिए सबसे पहले हम हाथों को तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेकर इस तरह से हमने इसकी टिक्की बना लेनी है। देखिए हम यहाँ पर मीडियम साइज़ की टिक्की बना रहे हैं। अगर आप चाहो तो इसकी साइज़ थोड़ी बड़ी भी रख सकते हो। इस तरह हमें बाकी की टिक्कियाँ भी बना लेनी है। तो हमने पाँच सौ ग्राम आलू में से मीडियम साइज़ की बारह टिक्कियाँ बना ली। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो टिक्की को सेलो फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पर तवे पर तीन टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें एक एक करके टिक्कियाँ ऐड करेंगे। देखिए आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और एक तरफ से इसे गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक फ्राई करने के बाद हम इसकी साइड्स को चेंज कर देंगे और दूसरी तरफ से भी हम टिक्की को मीडियम फ्लेम पर गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमारी जो टिक्कियाँ हैं वो अच्छे से फ्राई हो चुकी है। इनको हम तेल में से निकाल लेंगे और बाकी की टिक्कियों को भी हमने मीडियम फ्लेम पर दोनों तरफ से गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो चलिए अब हमारी बनाई हुई टिक्कियों को हम सर्व कर लेते हैं। सर्व करते वक्त हम इस पर ऐड करेंगे चाट वाला दही। घर पर चाट वाला दही और चटनी कैसे बनाएं, उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
और ऐड करेंगे Green chutney. देखिए, टिक्कियों को चटपटा बनाने के लिए आप इस स्टेज पर थोड़ा सा जीरा पाउडर और चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं और अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद हो तो लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे खट्टी मीठी इमली की चटनी, क्योंकि हमारी जो Green chutney है और इमली की चटनी है वो ऑलरेडी स्पाइसी है, इसलिए हमने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर को स्किप किया है। गार्निशिंग के लिए हम इसमें ऐड करेंगे बेसन की बारीक सेव। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसी के साथ हमारी जो आलू टिक्की चाट है वो खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे zaika India का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।